फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel MK art Hindi English में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं past indefinite tense के एक प्रैक्टिस सेट की। जिनको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कृपया करके वो जाएं हमारे यूट्यूब चैनल पर और वीडियोस देखें कॉन्सेप्ट्स के, जिसमें आपकी इसकी पहचान बनाने का सूत्र, अलग अलग प्रकार से अफर्मेटिव, नेगेटिव, interrogative, हर तरीके के वीडियोस आपको वहाँ पर अवेलेबल हैं, आप जा कर के देख सकते हैं। चलिए इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं जिसके आप जिससे आपका और भी कॉन्फिडेंस जो है वो बूस्ट हो और आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। वह स्कूल गया। आपको पता होना चाहिए कि इसका फॉर्मेशन होता है अफर्मेटिव में सब्जेक्ट प्लस एमबी की सेकेंड फॉर्म, फिर आपका ऑब्जेक्ट। ये आपका अफर्मेटिव का फॉर्मेशन होता है, यानी सूत्र होता है। आप अफर्मेटिव में इस तरीके से बनाते हैं। जैसे अब देखिए, ही जाने को अंग्रेजी में गो, सेकंड फॉर्म क्या होती है वेंट। तो he went कहाँ गया, to school, he went to school. ठीक है। दूसरा देखिए, आ, मैं गीत गाता था, यह affirmative sentence है। आई सिंग की सेकंड फॉर्म सैंग, आई सैंग क्या, the song, I sang the song. ठीक है, तो ये हो गया। तीसरा देखिए, मैं तुम्हें नहीं जानता था, ये नेगेटिव है। नेगेटिव जब सेंटेंस होते हैं तब हम क्या करते हैं कि जो आपका सब्जेक्ट होता है उसके बाद did not का प्रयोग करते हैं। जिनको ना पता हो कृपया जाइए चैनल पर और आप चैनल पर जा कर के पहले वीडियोस देखिए, उसके बाद आप यहाँ आएंगे तो आपको सेंटेंस और अच्छे तरीके से क्लियर होते हुए दिखाई देंगे। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं, सेंटेंस को बनाते हैं। तुम्हें नहीं जानता था, आई, आई के साथ did not, I did not, जानने को अंग्रेजी में नो। अब आपको लगेगी फर्स्ट फॉर्म, अफर्मेटिव में लगती है सेकंड फॉर्म, बाकी जितने भी इसके पार्ट्स होते हैं negative, interrogative, second type interrogative, सब में फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो I did not know you माने तुम्हें, मैं तुम्हें नहीं जानता था। अगला देखते हैं, राधा खाना नहीं पकाती थी। ये आप कमेंट करके हमें बताइए, ये बहुत ही आसान सेंटेंस है, आप आसानी से इसको कर सकते हैं। अगला देखिए, interrogative sentence दिया है, क्या तुम स्कूल जाते थे। तो देखिए आपको पता है कि जब interrogative sentence होता है तो जो डिड होता है वो आपका सब्जेक्ट से पहले यूज होता है। जिनको ना पता हो कृपया हम बार बार आपसे कह रहे हैं कि जा करके आप पहले इसका प्रैक्टिस सेट बाद में करिए, पहले आप जाइए इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। तो चलिए देखते हैं, did you जाने अंग्रेजी में go to school, did you go to school, और फिर आपका क्वेश्चन मार्क। चलिए अगला देखते हैं, नेहा कहाँ रहती थी। ये सेकंड टाइप interrogative sentence है, सेकंड टाइप वर्ड की अंग्रेजी पहले लिखते हैं वेयर, कहाँ को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं वेयर। अब नेहा है सिंगुलर चाहे प्लूरल हो, आप did he लगाएंगे तो आपको लगाएंगे did Neha live, where did Neha live, तो ये बन जाएगा सेंटेंस। इसके बाद देखते हैं इसका अगला, अनिल अपना कार्य करता था, ये affirmative sentence है, कृपया अपने आप बनाइए, आपको और आसानी समझ में आएगा। इसके बाद अगला देखिए, तुम वहाँ क्यों नहीं जाते थे, तुम वहाँ क्यों, क्यों की अंग्रेजी क्या होती है, वाई। वाई के बाद आप डिड लगाएंगे क्योंकि interrogative करना है, तो why did you not go there, why did you not go there, तुम वहाँ क्यों नहीं जाते थे। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला लिखा है वह आज स्कूल क्यों नहीं गया, तो देखिए क्यों की अंग्रेजी उठाएंगे यानी वाई, फिर आपका डिड, वही फॉर्मेशन डिड, फिर आपका सब्जेक्ट यानी ही, फिर आपका not, why did he not go to school, why did he not go to school. चलिए अगला देखते हैं। अगला लिखा है सीता प्रतिदिन बाजार जाती थी, affirmative sentence है, स्वयं बना सकते हैं पर हम बनाकर आपको दिखाते हैं। सीता जाने को अंग्रेजी में गो कहते हैं। अब गो है और गो की आप यहाँ कौन सी फॉर्म लगाएंगे, गो की आप यहाँ सेकंड फॉर्म लगाएंगे, वेंट टू मार्केट, और अब प्रतिदिन को क्या बोलते हैं, daily. Sita go went to market daily, ये हो गया affirmative sentence. अब जो रेस्ट सेंटेंस आपको दिए थे कमेंट करके आप बताइए, और होप होपफुली आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। अगर कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हुआ, चलिए वो रेस्ट जो बचे हुए सेंटेंस हैं उनको भी बना लेते हैं ताकि आपको और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। देखिए यहाँ पर दिया है राधा खाना नहीं पकाती है, did not का प्रयोग करते हैं। चलिए did not का प्रयोग करके दिखाते हैं। राधा का राधा लिख लेंगे, राधा did not, पकाने को कुक बोलते हैं, the food, Radha did not cook the food. आप इस तरीके से इसको बना लेंगे नेगेटिव में। Did not के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं। देखिए डिड यहाँ यूज़ हुआ, यहाँ फर्स्ट फॉर्म का यूज़ हुआ, यहाँ डिड हुआ, यहाँ फर्स्ट फॉर्म यूज़ हुई। तो कहने का मतलब ये है केवल affirmative sentence में सेकंड फॉर्म और बाकी सभी जगह पे आप क्या लगाएंगे, फर्स्ट फॉर्म। ठीक है, अफर्मेटिव सेकंड फॉर्म, बाकी हर जगह पर आपका फर्स्ट फॉर्म। देखिए अनिल अपना कार्य करता था, अनिल करने को डू बोलते हैं, सेकंड फॉर्म क्या होती है इसकी, डिड। अनिल डिड, अपने की अंग्रेजी क्या होगी यहाँ पर, his work. Anil did his work. ये डिड वो नहीं, इस ये जो आपकी मैन वर्ब होती है डू, उसकी सेकंड फॉर्म डिड का प्रयोग करते हैं। देखिए यहाँ एक बात आपको बता देते हैं, आप यहाँ पर जब इस बात को देखते हैं कि आई के साथ अपने की अंग्रेजी क्या लगती है, माई, यू के साथ क्या लगती है, योर, ठीक है, सी के साथ क्या लगती है, हर, और यहाँ पर ही के साथ क्या लगती है, हिज। और यहाँ पर अगर कोई जेंडर के हिसाब से मैस्कुलिन दिया हो तब आप हिज लगाएंगे। फेमिनाइन यानी कोई महिला दी हो, ये पुरुष के लिए है, ये महिला के लिए, तब आप हर का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए अनिल लिखा था, अनिल लिखा था, इसीलिए हमने क्या लगाया, हिज लगाया। तो यहाँ पर आई के साथ माई, यू के साथ योर, सी के साथ हर, ही के साथ हिज, और मैस्कुलिन हो तो हिज, फेमिनाइन हो तो हर। दे हो, जैसे बाय the way आपको कहीं पे दे लिखा मिल जाए तो आप अपने की अंग्रेजी वहाँ पर देयर का प्रयोग करेंगे। वी अगर मिल जाता है तो आप अवर यूज़ करेंगे। ये पर्सनल प्रोनाउन जो होते हैं, पर्सनल प्रोनाउन, इनके साथ अपने की अंग्रेजी किसकी, अपने की अंग्रेजी किस तरीके से लिखी जाती है, इस बात का ध्यान रखेंगे। यानी वी के साथ अवर, दे के साथ देयर, आई के साथ माई, यू के साथ योर, सी के साथ हर, ही के साथ हिज, और मैस्कुलिन हो तो हिज और फेमिनाइन हो तो हर का प्रयोग करते हैं। चलिए बात समझ में आ गई कि अपने अंग्रेजी किस तरीके से उपयोग करते हैं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।